दुमका कोषागार से अवैध निकासी के मामले में बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री व आरजेडी चीफ Lalu Prasad Yadav की मुश्किलें लंबे समय से लगातार बढ़ती हुई दिख रही थी, लेकिन 17 अप्रैल को जब जस्टिस अपरेश सिंह की अदालत ने Lalu Prasad Yadav को जमानत दिया, तब पूरे बिहार ही नहीं बल्कि देश भर में जो Lalu Prasad Yadav के पार्टी के कार्यकर्ता और उनके समर्थक हैं, उनके प्रशंसक हैं, खुशी का ठिकाना नहीं रहा। उनमें जश्न की भी तस्वीरें सामने आई और हमने आपको तस्वीरें भी दिखाई। आज Lalu Prasad Yadav को अब रिहा करने का वक्त आया है, रिलीज ऑर्डर मिल गया है सीबीआई कोर्ट से, और ऐसे में Lalu Prasad Yadav का अगला ठिकाना कहां होगा उसकी जानकारी हम आपको देने जा रहे हैं। देखिए, Lalu Prasad Yadav के परिवार के लोग यानी कि उनकी पत्नी Rabri Devi, उनके बेटे Tejashwi Yadav, तेज प्रताप यादव फिलहाल दिल्ली में हैं। Lalu Prasad Yadav के रिहाई को, रिहाई को लेकर रिलीज ऑर्डर अब होटवार जेल से AIMS प्रशासन को भेजा जाएगा और कहा यह जा रहा था, देखिए Lalu Prasad Yadav की तबीयत ठीक नहीं है, फिलहाल वो AIMS में इलाजरत हैं और परिवार के लोगों का भी कहना था, पारिवारिक सूत्रों का कहना था कि फिलहाल Lalu Prasad Yadav अपना इलाज AIMS में ही कराएंगे, Lalu Prasad Yadav AIMS में ही इलाजरत रहेंगे। ये बातें Tejashwi Yadav ने भी कही थी। लेकिन अब जो खबर है पारिवारिक सूत्रों की माने तो जब घड़ी आ गई है रिहाई की, तब खबर है कि Lalu Prasad Yadav रिहा होने के बाद सीधे पटना आएंगे। देखिए, इस वक्त की बड़ी जानकारी हम आपको दे रहे हैं। आरजेडी चीफ Lalu Prasad Yadav के रिहाई को लेकर अब कोर्ट ने ऑर्डर दे दिया है, रिलीज ऑर्डर। तब परिवार के लोग दिल्ली में डटे हैं। Tejashwi Yadav Lalu Prasad Yadav को लेकर सीधे पटना के 10 सर्कुलर रोड स्थित राबड़ी आवास आएंगे और यहीं पर उनका इलाज चलेगा। हालांकि दिल्ली के AIMS के डॉक्टरों के देखरेख में वो तो नहीं रह सकेंगे, लेकिन उनके निर्देश का जरूर पालन करेंगे, क्योंकि Lalu Prasad Yadav कई गंभीर बीमारियों के चपेट में हैं। परिवार लंबे समय से इंतजार कर रहा था। परिवार में कभी-कभी ऐसा भी वक्त आया जब Lalu Prasad Yadav की तबीयत बिगड़ी तो दुख का पहाड़ टूट पड़ा, लेकिन तब भी परिवार ने धैर्य बंधाए रखा था। हमने आपको तस्वीरें दिखाई थी जब Lalu Prasad Yadav चेस्ट इन्फेक्शन के शिकार हुए थे, तब Rabri Devi, मीसा भारती, Tejashwi Yadav, तेज प्रताप यादव सभी लोग गए थे रांची और तब से राबड़ी लगातार दिल्ली में है। Lalu Prasad Yadav जब से AIMS में शिफ्ट किए गए हैं। अब जब आज की जो घड़ी है, आज की जो बात है, देखिए Lalu Prasad Yadav के रिहाई को लेकर अब आदेश आ गए हैं, कोर्ट ने रिलीज ऑर्डर दे दिए हैं। Lalu Prasad Yadav किसी भी वक्त AIMS प्रशासन के कारा प्रशासन से रिहा हो सकते हैं और ऐसे में Tejashwi Yadav डटे हैं कि क्या Lalu Prasad Yadav की तबीयत पूर्ण तरीके से ठीक है, क्या उनके का, उनके पिता का स्वास्थ्य पूरी तरीके से ठीक है, और अगर वो स्वस्थ हैं पूरी तरीके से तो उन्हें लेकर पटना आएंगे। हालांकि परिवार ने कहा था कि कोरोना संक्रमण का काल है, पटना में उनसे मिलने के लिए, उन्हें देखने के लिए बड़ी संख्या में उनके पार्टी के कार्यकर्ता और उनके समर्थक पहुंचने लगेंगे, भीड़ होगी, कोरोना प्रोटोकॉल का उल्लंघन होगा और ऐसे में परिवार ने निर्णय लिया था पहले कि वो दिल्ली में मीसा भारती के आवास पर रहेंगे, लेकिन जो पारिवारिक सूत्र है उसका कहना है कि अब Lalu Prasad Yadav सीधे पटना आ रहे हैं। Tejashwi Yadav, Rabri Devi तेज प्रताप यादव, उन्हें लेकर सीधे पटना आएंगे और बिहार के सियासत में क्या होगा लगातार इस खबर पर हम आपको बताएंगे। जो भी अपडेट निकलकर सामने आ रहा है आप तक सबसे पहले हम पहुंचा रहे हैं। धन्यवाद।